Next is the digital launch with a video of 52 Indian language primers. बावन विभिन्न भाषाई प्रवेशिकाओं पर आधारित यह वीडियो माननीय मंत्री जी आपसे निवेदन करते हैं कि आप इसका डिजिटल विमोचन करें।
भाषा के प्रति मेरे आसक्ति है, इसमें कोई दो राय नहीं, हम सभी की भाषा के प्रति एक अपने आप में आसक्ति है। मैं पढ़ाई से, मैं ग्रामीण पृष्ठभूमि से आता हूँ और मेरे को बचपन में अंग्रेजी पढ़ना एक मेरे लिए चुनौती था। मैं सरकारी स्कूलों में पढ़ा हूँ, इसलिए मेरे समझ जो बनी मेरे मातृभाषा को पढ़ के ही बनी। मैं आज खुद को जितना लायक बना पाया हूँ, आपके सामने दो शब्द कह पा रहा हूँ, उसकी मूल मैं उसको उत्सर्गित करता हूँ मेरे मातृभाषा को। आज भी मैं दुनिया में कहीं भी जाके कुछ विषय रखूँ, मेरे प्रारंभिक सोच तो मेरे मातृभाषा की जो मेरे समझ है विषयों के बारे में, उसके ऊपर मैं सोचता हूँ। मैं कभी हिंदी में बोलता हूँ और कभी इंग्लिश में बोलता हूँ, और इसको मैं नहीं बोलता हूँ, मैं बार बार इस विषय को एक कोट करता हूँ कि अभी विश्व बैंक में हमारे भारत की एक सुपुत बड़े ओहदे पे काम कर रहे हैं, भारत के प्रतिनिधि करके काम कर रहे हैं, कृष्णमूर्ति जी। वो आईएसबी में पढ़ाते हैं, भारत की चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर भी थे। इन दिनों में उन्होंने टाइम्स ऑफ India में एक आलेख लिखा था। उस आलेख में उन्होंने एक वैज्ञानिक तर्क दिया है, एक साइंटिफिक प्रमाइसेस उन्होंने आर्गुमेंट किया है कि आप भारत विश्व की कोई भी भाषा में दक्ष बन पाओगे अगर आपकी फंडामेंटल्स आपकी मातृभाषा में मजबूत है। विषयों को समझने के लिए एनईपी ने इसी विषय को ही कहा है कि जिस भाषा में बच्चा पहला शब्द सुनता है और पहला शब्द उच्चारण करता है, उसी भाषा पे अगर वो अपने आगे की, यानी कहा है उन्होंने रिकमेंड में, संभवतः स्टैंडर्ड एट तक उसको अगर पढ़ पाएगा, लिख पाएगा, तब वो अच्छा होगा। मैं 19वीं सदी की एक ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक वितर्क को पढ़ा हूँ। जब भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी अपने जड़ें मजबूत कर रहा था, भारत की समाज को भूलुंठित करने का, भारत की समाज को अपमानित करने का, भारत की समाज को लहूलुहान करने का, भारत की संसाधनों को लूट के दरिया पार में ले जाने का षड्यंत्र कर रहा था, उनको दिक्कत हो रहा था। क्योंकि समाज को कितना भी नीचा करो, ये मनुष्य की स्वभाव है, समाज को कितना भी दबाओ, कितना भी नीचा करो, समाज में जिसमें गहराई हो, जिसमें जड़ से जो जुड़ा हुआ है, जो सुसंस्कृत है, वो ऐसे नहीं मिटता। वो एक कहावत है, वो ऐसे हस्ती की मिटती नहीं है। हम ऐसे एक हस्ती की हम मिटते नहीं है। उसी संस्कार को मैकॉले नामक एक महाशय जिसमें, जिससे प्रभावित मंच से लेके नीचे तक बहुत लोग अभी भी प्रभावित हैं। उनको लगता है अरे वाह, फराटेदार दो अंग्रेजी शब्द नहीं बोलेंगे तो हम तो आधुनिक शायद नहीं कहा जाएंगे, शायद हमारी दक्षता और हमारी बौद्धिक ज्ञान की शायद थोड़ा हमारी कमी हो जाएगी। ये ग्लानि कम से कम Dharmendra Pradhan के मन में नहीं है, मेरे नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मन में नहीं है। और इस बार जो एनईपी ने जिन लोगों ने बनाई है उन्होंने यही लिखा है, इसलिए कहा कि आठवीं तक, आठवीं तक हम अपने मातृभाषा में पढ़ाने का कोशिश करेंगे। मैं कभी-कभी सोचता हूँ समाज में कभी एक दिन हमारे भारतीय भाषा साहित्य में मेरे को परामर्श देने वाले पद्मश्री चौमू शास्त्री जी को पूछा, शास्त्री जी इस देश में अंग्रेजी बोलने वाले लोग कितने होंगे? बोले कि आबादी के कुल मिला के दस परसेंट के नीचे। सही हमारी जानकारी आपने सही बताया था मेरे को, पढ़ाए तो सही ना। दस परसेंट की अंग्रेजी कम जानने वाले लोग आज चंद्रयान तक पहुंच चुके हैं। आज दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थनीति हो गया है। हमारी वर्कफोर्स में, हमारी वर्कफोर्स में सैंतीस प्रतिशत, thirty seven percent women workforce आ चुका है। हमारी वर्किंग एज ग्रुप की फिफ्टी सेवन परसेंट लोग काम करते हैं। हमें अगर विकसित भारत बननी है तो उसको हमको सत्तर प्रतिशत तक करना है। पुरुष और महिला दोनों एक ही लेवल पे काम करना है। दुनिया की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए हमको काम की और ज्ञान की संरचना बनानी है। तब बन पाएगी जब हम इस विषय को समझेंगे। समझेंगे कैसे? जब अपनी भाषा में उसको हम समझेंगे। मैं उस मैकॉले की अपमान से आज भी जर्जरित हूं। उन्नीसवीं सदी में मेरे सभ्यता को गाली देने वाला व्यक्ति, मेरे संप्रभुता को लूटने वाला शक्ति, जो सामंतवादी, जो उपनिवेशवादी शक्ति थे, उसको भाषा ही तोड़ सकता है। मेरा आसक्ति संजय जी ऐसे ही नहीं है। मैं नृतत्व का, एंथ्रोपोलॉजी का विद्यार्थी तो हूं ही, लेकिन मैं अपमान से जीने वाला व्यक्ति नहीं हूं। ग्लानि से कोई समाज खड़ा नहीं हुआ है। इक्कीसवीं सदी में उस ग्लानि को मिटाने का मैं मानता हूं आज NCERT और CIIL को कितना भी बधाई दे, स्कूली शिक्षा विभाग आज एक इतिहास रचा है। बावन विषय में भारत की बावन शेड्यूल और नॉन शेड्यूल मूल भाषा में आज जो प्रवेशिका बनाई है, प्राइमर बनाई है, मैं मानता हूं एनईपी का सबसे बड़ा क्रियान्वयन कोई हुआ है तो आज यही हुआ है।